नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों करंट अफेयर एक नया निकाला गया है जो कि आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ये आपका रोशन सर के द्वारा निकाला गया है। और दोस्तों ये किताब जो है मार्केट में अवेलेबल है, तो वहाँ से आप जाके खरीद के अपना जो है करंट अफेयर पढ़ सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं बिहार दरोगा अभ्यर्थियों के लिए जो करंट अफेयर निकाला गया है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आखिरी समय में आपको पता सत्रह दिसंबर को हमारा एग्जाम होने वाला है। इसमें दोस्तों आपका चालीस सेट दिया गया है, जो कि आज हम देखने वाले हैं। आपका पांच प्रैक्टिस सेट देखेंगे, यानी एक से लेकर के हम पांच सेट देखेंगे और एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका set number set number one two three four five आज हम देखने वाले हैं। जो हमारा सेकंड वीडियो होगा उसमें हम छः से लेकर दस तक देखेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा सेट नंबर वन, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहला हमारा प्रश्न क्या है देखेंगे। सभी क्वेश्चन को देखिएगा, एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा सुस्वागतम ऑनलाइन पोर्टल जारी किया गया है? देखिए सुस्वागतम ऑनलाइन पोर्टल दोस्तों जो आपका जारी किया गया है, आपका सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा जारी किया गया है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। इस पोर्टल का उद्देश्य क्या है देखेंगे। देखिए अदालत परिसर में जो कि आगंतुकों के प्रवेश के लिए ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक पास करना है या फिर ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक जो है पास बनाना है, तो ऑप्शन नंबर हमारा डी होगा। भारत में राष्ट्रीय आय का आंकड़ा यानी डेटा निम्नलिखित में से कौन सा कार्यालय या संस्थान जारी करता है? कौन सा कार्यालय या फिर संस्थान दोस्तों जारी करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा दोस्तों दूसरे का डी सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस देश में बीसवां एशियाई खेल का आयोजन किया जाएगा? देखिए बीसवां एशियाई खेल का दोस्तों आयोजन किया जाएगा तो ये आपका जापान में किया जाएगा। आप अच्छे से याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वही बात कर लेते हैं दोस्तों कि जो आपका जापान में किया जाएगा कब किया जाएगा, तो ये आपका 2026 में किया जाएगा, ठीक है, 2026 में किया जाएगा। और वही इक्कीसवां की बात कर लेते हैं तो आपका 2030 में दोहा कतर में होगा। और 2000 जो चौंतीस वाला होने वाला है दोस्तों आपका सऊदी अरब में होने वाला है, जो कि बाईसवां होने वाला है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखेंगे। वर्तमान में बिहार के राज्यपाल कौन है? देखिए बिहार के राज्यपाल आप सभी को पता है दोस्तों ये कौन है फिलहाल में, तो राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, जो कि ऑप्शन नंबर जो है चौथे का हमारा डी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब वही हम बात कर लेते हैं, जैसे आप देखेंगे तो अरुणाचल प्रदेश के जो राज्यपाल कौन है, तो केवल त्रि, त्रिवी त्रिविक्रम है। त्रिपुरा के जो राज्यपाल है दोस्तों इंद्रसेना है। और नागालैंड की बात करते हैं तो एल ए गणेशन है। चलिए आगे देख लेते हैं। भारत में पारंपरिक तौर पर हरिद्वार, प्रयागराज, नासिक तथा उज्जैन में कुंभ मेला का आयोजन किया जाता है। उपयुक्त के अतिरिक्त निम्नलिखित में से किस अन्य स्थान पर कुंभ मेला का आयोजन फरवरी 2023 में किया गया है? तो फरवरी 2023 में दोस्तों किया गया है, तो आप अच्छे से याद रखिएगा, जो कि बांसबेरिया पश्चिम बंगाल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है पांचवें का बी हो जाएगा।
अगला है कि बतख की चोंच वाले डायनासोर प्रजाति के अवशेष निम्नलिखित में से किस देश में मिला है? तो दोस्तों ये आपको चिली में देखने को मिला है। कहाँ पे? चिली, ऑप्शन नंबर हमारा ए हो जाएगा। यह अवशेष जो है लगभग बहत्तर मिलियन वर्ष पुराना है। कितना है? बहत्तर मिलियन वर्ष पुराना है। कार्बन सीमा समायोजन तंत्र किस संगठन द्वारा विकसित किया गया है? तो ये तो जो आपका विकसित किया गया है यूरोपीय संघ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है दोस्तों सेवन का हमारा बी सही आंसर हो जाएगा। और यह एक करारोपण प्लान है, ठीक है, तो इस पॉइंट को अच्छे से याद रखिएगा। वही बात कर लेते हैं दोस्तों कि यूरोपीय संघ की स्थापना हुआ कब था? तो ये आपका वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में जो है यूरोपीय संघ का स्थापना हुआ था। वर्ष उन्नीस सौ सॉरी वर्ष 2021 का गांधी शांति पुरस्कार निम्नलिखित में से किसे प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है Gita press Gorakhpur. Option number हमारा यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे भारतीय ओलंपिक संघ की एथलीट कमेटी का अध्यक्ष जो है नियुक्त किया गया है? देखिए इसका सही आंसर याद रखिएगा मैरी कॉम हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो है नाइन का हमारा बी होगा। बात करेंगे पीटी उषा के बारे में, तो भारतीय ओलंपिक संघ की प्रथम महिला अध्यक्ष हैं। और, और क्या है दोस्तों, और हम आगे कुछ देख लेते हैं। जैसे आप देखेंगे तो एक इम्पोर्टेंट हमारा जो एग्जाम में आता है आयुष्मान खुराना के बारे में, तो यूनिसेफ इंडिया के राष्ट्रीय राजदूत हैं। चलिए आगे हम देख लेते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, वर्ष दो हज़ार तेईस में विश्व कैंसर दिवस का थीम क्या रखा गया है? देखिए विश्व कैंसर दिवस का जो थीम रखा गया है close the care gap, close the care gap. Option number हमारा यहाँ पे क्या होगा? तो ए सही आंसर हो जाएगा। विश्व कैंसर दिवस मनाते कब हैं? तो ये हम चार फरवरी के दिन मनाते हैं, ठीक है, चार फरवरी के दिन मनाते हैं। महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का शुभंकर किसे बनाया गया है? तो दोस्तों ये जो शुभंकर बनाया गया है तो ये वीरा को बनाया गया है। ऑप्शन नंबर जो है ग्यारह का हमारा सी सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि एम क्यू नाइन समाचारों की सुर्खियों में रहा, यह क्या है? तो दोस्तों ये एक प्रकार से अगर हम देखें तो मानव रहित हवाई वाहन है, जो कि ऑप्शन नंबर जो है बारह का सी सही आंसर हो जाएगा। इसका निर्माण जनरल एटॉमिक्स एरोनॉटिक्स सिस्टम द्वारा जो है किया गया है, ठीक है। निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत द्वारा हरिमऊ शक्ति सैन्य अभ्यास किया जाता है? तो क्या होगा इसका सही आंसर? तो ये आपका मलेशिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा डी होगा। वर्ष 2026 का आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन किस आ, किन देशों में दोस्तों किया जाएगा? तो ये आपका किया जाएगा भारत तथा श्रीलंका। ऑप्शन नंबर जो है चौदह का हमारा डी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। और वही 2024 की बात करते हैं तो अमेरिका तथा वेस्ट इंडीज हो जाएगा, ठीक है, अमेरिका तथा वेस्ट इंडीज हो जाएगा। और 2026 का मैंने आपको बता दिया है। 2000 अगर 28 की बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया तथा न्यूजीलैंड हो जाएगा, ठीक है। तो ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा।
निम्नलिखित में से किसके द्वारा परीक्षा संगम पोर्टल जारी किया गया है? तो दोस्तों ये जो आपका जारी किया गया है सीबीएसई हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी होगा, परीक्षा संगम पोर्टल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। केरल का नाम बदल करके निम्नलिखित में से क्या करने का प्रस्तावित किया गया है? दोस्तों इसका जो नाम चेंज करके कर गया प्रस्तावित जो है केरलम, क्या होगा? केरलम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। श्रीनगर के डल झील में देश का पहला तैरता हुआ I have space store किसने लॉन्च किया है? तो दोस्तों ये जो लॉन्च किया गया है आप अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, अमेजॉन हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा जो है सत्रह का सी सही आंसर होगा। उच्च शिक्षण संस्थाओं की इंडिया रैंकिंग्स 2023 में किस आईआईटी ने वास्तुकला श्रेणी में प्रथम स्थान हासिल किया है? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आईआईटी रुड़की हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा डी सही आंसर हो जाएगा। अब हम देखें दोस्तों तो आपका सेट नंबर टू देखेंगे, ठीक है। चलिए सेट नंबर टू का पहला हमारा प्रश्न क्या है देख लेते हैं। सेट नंबर वन में आपका अठारह क्वेश्चन था। देखिए बोला निम्नलिखित में से किस राज्य की शिल्पकला गोंड पेंटिंग को जीआई टैग मिला है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका देखिए सही आंसर दोस्तों हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होगा, मध्य प्रदेश। क्या होगा? मध्य प्रदेश इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स 2.0 किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है? तो ये किस मंत्रालय के द्वारा दोस्तों आपका जारी किया गया है? तो शिक्षा मंत्रालय। किसके द्वारा? शिक्षा मंत्रालय, ऑप्शन नंबर ए होगा। भारत में पहली बार किस शहर की पुलिस द्वारा पुलिस ड्रोन यूनिट जो है लॉन्च किया गया है? तो इसका सही आंसर देखिए तीसरे का हो जाएगा चेन्नई। दोस्तों चेन्नई जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत एमवी एक्सप्रेस निम्न में से किस देश की पहली यात्रा पर गया है? किस देश की पहली यात्रा पर गया है? तो ये आपका श्रीलंका हो जाएगा। दोस्तों श्रीलंका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। वर्ष 2023 का टेम्पलटन पुरस्कार निम्नलिखित में से किसको दिया गया है? दोस्तों ये जो आपका दिया गया है आप अच्छे से याद रखिएगा, एडना अदम इस्माइल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है पांचवे का हमारा ए सही उत्तर होगा। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2024 का आयोजन निम्नलिखित में से किस देश में किया जाएगा? तो ये दोस्तों किया जाएगा, याद रखिएगा यूके में किया जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा यूके, ठीक है। तो ये आप अच्छे से याद रखिएगा। भारत की बात कर लेते हैं तो विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2026 की बात कर लेते हैं तो भारत में होगा। हाल ही में विंदेश्वरी पाठक का निधन हो गया है, वे किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो विंदेश्वरी पाठक याद रखिएगा सामाजिक कार्यकर्ता, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। एक ट्रिलियन बाजार पंजीकरण तक पहुंचने वाली पहली भारतीय विमानन कंपनी जो है कौन सी है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हमारा क्वेश्चन नंबर एट का हो जाएगा इंडिगो होगा। क्या होगा? इंडिगो। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी होगा। इंडिगो की स्थापना हुआ कब था? तो ये आपका 2006 में जो है इंडिगो का स्थापना हुआ था।
चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि वित्त वर्ष 2022-23 अप्रैल सितंबर में किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्राप्त हुआ? तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर। ऑप्शन नंबर जो है नाइन का हमारा सी होगा। विश्व बैंक के एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में भारत ने कितना बिलियन अमेरिकी डॉलर धन प्रेषण के रूप में प्राप्त किया है? तो इसका सही आंसर दोस्तों हो जाएगा 111.2 बिलियन डॉलर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है हमारा यहाँ पे बी होगा। निम्नलिखित में से कौन सऊदी अरब की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं? तो अंतरिक्ष यात्री तो रयाना बरनावी दोस्तों, ऑप्शन नंबर जो है हमारा ग्यारह का डी होगा। हाल ही में मलेशिया के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? देखिए मलेशिया के प्रधानमंत्री आप अच्छे से याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो अनवर इब्राहिम बने हैं, है ना। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे क्या होगा, डी सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन राजा रा, राजा राममोहन राय राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 का विजेता है? तो दोस्तों ये कौन है बताइएगा, तो ए बी के प्रसाद, ए बी के प्रसाद दोस्तों, ऑप्शन नंबर जो है हमारा तेरह का सी होगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश नेत्रहीनों के तीसरे टी ट्वेंटी विश्व कप में उपविजेता बना है या फिर उपविजेता रहा है? दोस्तों ये कौन रहा है बताइएगा, तो ये आपका बांग्लादेश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार द्वारा भगवान बिरसा मुंडा सड़क योजना की शुरुआत की गई है? तो क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका महाराष्ट्र हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा डी होगा। संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता ने कवक के महत्व को उजागर करने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया है? तो कौन सा अभियान दोस्तों शुरू किया है बताइएगा। तो इसमें देखिए अभियान के बारे में पूछ रहा है, तो ये आपको हो जाएगा फंगा आ, फंगा अभियान हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा जो है सोलह का सी सही आंसर हो जाएगा। चलिए आते हैं अब दोस्तों हम सेट नंबर थ्री पे, ठीक है। तो कुछ सेट में आपका अठारह क्वेश्चन है, कुछ सेट में आपका सोलह क्वेश्चन है, इसी तरीके से आपका हर एक सेट में क्वेश्चन दिया गया है। चलिए आते हैं आ, सेट नंबर थ्री का पहला हमारा प्रश्न क्या है देख लेते हैं। देखिए बोला कि कोवैक्सीन निम्नलिखित में से किस प्रकार की वैक्सीन है? तो किस प्रकार की वैक्सीन है दोस्तों? तो देखिए ये आपको हो जाएगा इन इनएक्टिवेटेड पैथोजन बेस्ड हो जाएगा, यानी पहले का अगर हम बात कर लेते हैं तो आंसर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आप अच्छे से याद रखिएगा। मिस वर्ल्ड 2023 यानी इकहत्तरवां संस्करण का आयोजन भारत के किस शहर में किया जाएगा? तो भारत के दोस्तों ये आपका श्रीनगर में किया जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। देखिए मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का जो शुरुआत दोस्तों आपका वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में हुआ था। मिस यूनिवर्स 2023 जो है कौन है? तो सेनिस सेनिस पलासियोस निकरा निकरागुआ के हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा।
राष्ट्रीय न्यायिक विज्ञान विश्वविद्यालय का पहला विदेशी परिसर किस शहर में स्थापित किया गया है? तो ये कहाँ पर स्थापित किया गया है दोस्तों? तो देखिए ये जो आपका स्थापित किया गया है जिंजा यानी युगांडा में किया गया है। ऑप्शन नंबर हमारा ए सही आंसर हो जाएगा। युगांडा की राजधानी आपको पता है कंबाला है। इसका जो मुद्रा है दोस्तों आपका युगांडाई शिलिंग है, ठीक है। यहाँ के जो प्रधानमंत्री है युगांडा के रोबिनाह नबांजा है, तो ये याद रखिएगा। हाल ही में भारत के किस शहर में under water metro rail under water metro rail का संचालन शुरू किया गया है? इसका देखिए उत्तर हो जाएगा कोलकाता हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा यहाँ पे सी होगा। यह परियोजना जो है हुगली हुगली नदी के नीचे बनाया गया है। कोलकाता मेट्रो वर्ष उन्नीस सौ चौरासी भारत की पहली मेट्रो परियोजना है। नेक्स्ट देखेंगे, नौवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप का आयोजन किस देश में किया जाएगा? दोस्तों ये किया जाएगा आपका बांग्लादेश हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा बी होगा। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा जो है ई सरस ऐप लॉन्च किया गया है? तो ये जो आपका लॉन्च किया गया दोस्तों ग्रामीण विकास मंत्रालय हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा सी होगा। वही बात कर लेते हैं दोस्तों उल्लास ऐप के बारे में, तो शिक्षा मंत्रालय के द्वारा दोस्तों ये आपका लॉन्च किया गया है। एक होता है पीएम किसान मोबाइल ऐप जो है आपका कृषि मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। एक रिपोर्ट फिश डिजिट ऐप जो है दोस्तों पशुपालन मंत्रालय के द्वारा द्वारा जो है लॉन्च किया गया है। मेरी लाइफ ऐप है ना, मेरी लाइफ ऐप जो है दोस्तों आपका पर्यावरण वन एवं वन मंत्रालय के द्वारा दोस्तों आपका जारी किया गया है। एक होता है खा खनन प्रहरी ऐप, खनन प्रहरी ऐप कोयला मंत्रालय, ठीक है। तो ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है। निम्नलिखित में से किस मेट्रो द्वारा कार्बन लाइट मेट्रो ट्रेवल नामक पहल की शुरुआत की गई है? इसका देखिए आंसर आपका यहाँ पे दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर हमारा हो जाएगा दिल्ली मेट्रो। दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा दिल्ली मेट्रो। निम्नलिखित में से किसको बायजूस का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? इसका देखिए सही आंसर हो जाएगा दोस्तों लियोनेस मेसी, लियोनेल लियोनेल मेज है ना, लियोनेल मेसी। ऑप्शन नंबर जो है आठवें का सी होगा। आप समझते हैं कि कुछ और हम जान लेते हैं, जैसे, जैसे देखेंगे उत्तराखंड के जो ब्रांड एम्बेसडर बने हैं वो कौन बने हैं, तो प्रसून जोशी बने हैं। टीबी उन्मूलन कार्यक्रम जो इसके जो बने हैं निक्षय मित्रा के, वो दीपा मलिक। और नायका फैशन की बात करते हैं जाह्नवी कपूर। और गरुड़ एरो स्पेस की बात करते हैं तो महेंद्र सिंह धोनी बने हैं। बिहार के किस महिला को स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 मिला है? तो ये मिला दोस्तों बबीता गुप्ता को। ऑप्शन नंबर हमारा बी होगा।
आगे हमारा क्वेश्चन क्या है कि वर्ष 2023 में जारी राज्य ऊर्जा क्षमता सूचकांक 2021 से 22 में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य फ्रंट रनर श्रेणी में शामिल नहीं है? दोस्तों आपका शामिल इसमें नहीं है तो देखेंगे तो महाराष्ट्र हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है टेन का हमारा ए हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार 9 से 12 लाख रुपया वार्षिक आय पर कितना प्रतिशत व्यक्ति आयकर सुनिश्चित किया गया है? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा 15 प्रतिशत हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा डी सही आंसर होगा। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक जो है कौन बनी है? तो ये दोस्तों कौन बनी है? तो ये बनी है परमिंदर चोपड़ा बने हैं। ऑप्शन नंबर हमारा जो है दोस्तों डी सही आंसर हो जाएगा। बात करेंगे कि बंगलुरु में भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर बनाया गया है। एच डी एफ सी बैंक केंद्रीय बैंक डिजिटल मुद्रा के साथ interoperable UPI QR code launch करने वाला पहला बैंक है। ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा। वर्ष 2022 में विश्व एड्स दिवस का थीम क्या रखा गया है? देखिए सबसे पहले जानिएगा कि एड्स दिवस मनाते कब है, तो अभी रिसेंटली मनाया गया है, एक दिसंबर को मनाया गया है दोस्तों। और इसका थीम देखिए आपका है इक्वलाइज है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है तेरह का हमारा दोस्तों ए सही आंसर हो जाएगा। आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कितना स्वर्ण पदक जीता है? तो दोस्तों इसका देखिए सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, चार स्वर्ण पदक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 की बात करते हैं, जो आपका संस्करण रहा है ये आपका तेरहवां दोस्तों संस्करण रहा है, ठीक है, तेरहवां संस्करण रहा है। और ये जो आयोजन हुआ है नई दिल्ली भारत में। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, इसमें आपका सही क्या है उसी को आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए इसमें दोस्तों देखा जाए तो इसमें पूछ रहा है कि इसमें देखिए ना तो एक सही है और ना ही दो गलत, ठीक है। चलिए बोला कि हालिया दिनों में हालिया दिनों में भारत में दुग्ध और दुग्ध उत्पादों के दो प्रमुख ब्रांड जिसे अमूल तथा नंदिनी के बीच विवाद उत्पन्न हो गया। नंदिनी किस राज्य का प्रमुख दुग्ध ब्रांड है? तो दोस्तों ये आपको हो जाएगा कर्नाटक का है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर जो आपका सेट नंबर फोर है दोस्तों, सेट नंबर फोर देख लेते हैं। सेट नंबर फोर का पहला हमारा प्रश्न क्या है देख लेते हैं। देखिए बोला कि छत्तीसवां छत्तीसवां एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में निम्नलिखित में से कौन सा एकमात्र भारतीय खिलाड़ी है जो स्वर्ण पदक जीता है? जो स्वर्ण पदक जीता है दोस्तों, देखिए इसका सही आंसर क्या होगा बताइएगा। तो अमन सेहरावत, दोस्तों अमन सेहरावत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। और इसका आयोजन हुआ कहाँ पर है? तो ये आपका कजाकिस्तान में हुआ है।
तीसरा विश्व हिंदू सम्मेलन का आयोजन नवंबर 2023 में कहाँ किया जाएगा? दोस्तों ये जो आपका किया जाएगा बैंकॉक में किया जाएगा। ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे जो है दूसरे का बी याद रखिएगा, ठीक है। प्रोजेक्ट 17 ए के तहत निर्मित सातवें और अंतिम युद्धपोत का क्या नाम है? देखिए यहाँ पे नाम पूछ रहा है तो आपका महेंद्रगिरी हो जाएगा, जो कि तीसरे का हमारा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए होगा। यह इस युद्धपोत का नाम जो है उड़ीसा में स्थित पूर्वी घाट की एक पर्वत श्रृंखला के नाम पर रखा गया है। H D F C I bank ने एप्लीकेशन पोर्टफोलियो और डेटा परिदृश्य को आधुनिक बनाने के लिए निम्न में से किसके साथ साझेदारी किया है? तो किसके साथ दोस्तों साझेदारी किया है? तो माइक्रोसॉफ्ट हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में घर हाल ही में हर घर तिरंगा अभियान अगस्त माह में कब से कब तक चला गया चलाया गया है? तो ये रहा आपके सामने ऑप्शन, बताइए सही आंसर क्या होगा। तो 13 से 15 अगस्त, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए होगा। प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा भारत सिक्स परियोजना है ना, सिक्स जी परियोजना, भारत सिक्स जी परियोजना की शुरुआत वर्ष 2023 में कब किया गया है? तो दोस्तों ये जो आपका किया गया है आपका 22 मार्च को किया गया है। ऑप्शन नंबर जो है सिक्स का हमारा बी हो जाएगा। भारत सिक्स जी परियोजना दो चरणों में वर्ष 2030 तक चालू रह, करेगा। भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज कहाँ लॉन्च लॉन्च किया गया है? तो ये आपका दोस्तों लॉन्च कहाँ पर किया गया है बताइएगा। तो हैदराबाद में किया गया है, ऑप्शन नंबर हमारा डी होगा। जॉर्जिया के गवर्नर ब्रायन कैम्प ने किस माह को हिंदू विरासत माह के रूप में मनाने की घोषणा किया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा अक्टूबर, जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, याद रखिएगा अक्टूबर, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा देश अपनी पहली हाइपरसोनिक मिसाइल फतह का प्रशिक्षण किया है? देखिए फतह का प्रशिक्षण किया है तो यह आपका हो जाएगा ईरान हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? ईरान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा डी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस टाइगर रिजर्व में प्रतिवर्ष बेलादाकुप्पे मंदिर उत्सव दोस्तों मनाया जाता है? क्या होगा इसका सही आंसर? देखिए इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा बांदीपुर टाइगर रिजर्व। और ये आपको पड़ता कहाँ पर है? तो बांदीपुर दोस्तों ये आपको कर्नाटक में पड़ता है। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से याद रखना है, भूलना नहीं है। हाल ही में सुर्खियों में रही जो कि Charaideo Moidams royal burials burial sites किस राज्य में है? देखिए ये आपको देखने को मिलता है असम राज्य में। कहाँ पे? असम, ऑप्शन नंबर डी होगा। बेस्ट एडिटिंग पद्धति से निम्नलिखित में से किस रोग का इलाज किए जाने की संभावना व्यक्त की जा रही है? दोस्तों इसका देखिए सही आंसर याद रखिएगा, acute lympho acute lymphoblastic leukaemia की, है ना। ऑप्शन नंबर जो है हमारा दोस्तों बारह का सी सही आंसर हो जाएगा।
आगे हमारा प्रश्न है कि ग्यारहवीं विश्व शहरी फोरम की बैठक कहाँ आयोजित दोस्तों किया गया है? तो ये कहाँ पर किया गया है? तो ये आपका पोलैंड में किया गया है। कहाँ पे? Poland, option number D. हाल ही में मैतई तथा कुकी जनजाति के बीच हिंसा किस राज्य में देखने को मिला है? तो दोस्तों ये आपको देखने को कहाँ पर मिला है बताइएगा, तो मणिपुर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी मणिपुर। आगे देखेंगे राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क के ड्राफ्ट के अनुसार शैक्षणिक वर्ष में शिक्षा के सभी चरणों में कितने स्कूल दिवस करने का प्रस्ताव है? क्या होगा इसका सही आंसर? देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा 180 दिन, ऑप्शन नंबर हमारा ए होगा। निम्नलिखित में से किस शहर को यूनेस्को ने विरासत खतरे की सूची में शामिल करने की सिफारिश किया है? देखिए इसका सही उत्तर याद रखिएगा वेनिस हो जाएगा दोस्तों, वेनिस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए ये हमारा दोस्तों जो है सेट नंबर फाइव आखिरी है, तो चलिए इसको भी हम फटाफट देख के ख़त्म कर लेते हैं। और कल हो सके तो आपका स्पीडी का जो है वन लाइनर जो मंथली होता है, कल आपका मास्टर वीडियो आ जाएगा, उसको भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। लंदन में स्थित इंडिया क्लब को वर्ष 2023 में किस दिन से बंद करने की घोषणा किया गया है? बताइए इसका सही आंसर दोस्तों क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा सत्रह सितंबर हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए सही होगा। बहुपक्षीय मालाबार नौसैनिक अभ्यास के सत्ताईसवें संस्करण का मेजबानी किस देश द्वारा दोस्तों किया गया है? तो ये जो आपका किया गया है अमेरिका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बारह का हमारा बी होगा। गैर लाभकारी संगठन जो कि एक्शन फॉर नेचर ने भारत के कितने युवाओं को इंटरनेशनल यंग इको हीरो पुरस्कार 2023 दिया है? इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी पाँच हो जाएगा, याद रखिएगा। केंद्र सरकार ने बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में प्रस्तावित समय की जानकारी प्रदान करने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? देखिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो ये आपका हो जाएगा फ्लड वॉच, याद रखिएगा फ्लड वॉच हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा, फ्लड वॉच। भारत सरकार के सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा Bharat new car assessment programme शुरू करने का मुख्य उद्देश्य क्या है? देखिए शुरू करने का मुख्य उद्देश्य पूछ रहा है तो वाहनों की सुरक्षा प्रणाली का मूल्यांकन करना। ऑप्शन नंबर जो है पांचवे का हमारा बी होगा। निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता में एनसीईआरटी पाठ्य पुस्तकों को संबोधित करने के लिए एक समिति का गठन किया है? एक समिति का दोस्तों गठन किया है तो एम सी पंत हो जाएगा। दोस्तों एम सी पंत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई आधिकारिक तौर पर इंटरपोल ग्लोबल अकादमी नेटवर्क का कौन सा सदस्य बना है? तो कौन सा सदस्य बना है? तो ये आपका दसवां सदस्य बना है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ये हो जाएगा। इंटरपोल ग्लोबल अकादमी नेटवर्क की जो स्थापना है दोस्तों ये आपका दो हज़ार उन्नीस ईस्वी में किया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे। केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने resource efficiency circular economic industry coalition है ना, कोलिशन का शुभारंभ कहाँ से किया है? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा चेन्नई। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी होगा। हाल ही में जी ट्वेंटी महिला सशक्तिकरण बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? दोस्तों ये जो आपका किया गया है अच्छे से आप याद रखिएगा, गांधीनगर होगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे नाइन का ए सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा जल पर्यटन और साहसिक खेल नीति 2023 को मंजूरी दिया है? क्या होगा इसका सही उत्तर? तो ये आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी होगा। निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश का सर्वाधिक क्षेत्र जो है वनाच्छादित है? इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों आपका मिजोरम। नोट कीजिएगा, मिजोरम जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर दूसरे पे हमारा अरुणाचल प्रदेश और तीसरे पे हमारा जो है मेघालय आता है। विश्व का सबसे पहला देश का कौन सा देश कौन सा है जिसने प्लास्टिक बैग पर प्रतिबंध लगा दिया है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये क्वेश्चन, याद रखिएगा, New Zealand, option number C. इसका देखिए आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा न्यूजीलैंड। ठीक है, तो नोट कीजिएगा, भूलिएगा नहीं। एशियाई पैरा गेम 2023 में एक ही संस्करण में दो स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो देखिए पहले भारतीय के मामले में पूछ रहा है तो इसका उत्तर हो जाएगा अंकुर धामा। दोस्तों Ankur Dhama option number A होगा। हाल ही में वैश्विक कर चोरी रिपोर्ट 2024 किसके द्वारा दोस्तों जारी किया गया है? तो ये जो आपका जारी किया गया है यूरोपीय संघ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। भारत में सकल मूल्य वर्धित के त्रैमासिक और वार्षिक अनुमान किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है? दोस्तों ये जो आपका होता है जारी, देख लेते हैं इसका ऑप्शन। देखिए इसका ऑप्शन आपका हो जाएगा, देखिए इसका ऑप्शन हमारा पंद्रह का हो जाएगा, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर हमारा बी होगा। आगे हमारा है निम्न निम्न राज्यों में से कौन सा राज्य भारत में सर्वाधिक पवन ऊर्जा का उत्पादक है? सर्वाधिक पवन ऊर्जा का दोस्तों उत्पादक है, तो क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका उत्तर हो जाएगा गुजरात हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा तेरह टास्क फोर्स नामक टास्क फोर्स का गठन दोस्तों किया गया है? तो इसका आंसर हम देख लेते हैं। देखिए इसका सही आंसर हमारा दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इस्पात मंत्रालय। क्या होगा? इस्पात मंत्रालय। लखपति दीदी योजना के तहत कितने करोड़ महिलाओं को लखपति दीदी बनाने का लक्ष्य रखा गया है?
तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा दो करोड़। क्या होगा दोस्तों? दो करोड़ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। हाल ही में अमेजन सहयोग संधि संगठन शिखर सम्मेलन का आयोजन ब्राजील के किस शहर में किया गया है? देखिए ब्राजील के दोस्तों ये आपका बेले में किया गया है, ऑप्शन नंबर हमारा डी होगा। अब यहीं पर देखिए हमारा सेट जो है समाप्त हो गया है। अब हम देखेंगे जो हमारा अगला वीडियो होने वाला है सेट नंबर सिक्स से लेकर के टेन तक हम देखने का प्रयास करेंगे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आपका कोई सुझाव है तो आप कमेंट के माध्यम से अपना सुझाव देने का प्रयास कीजिएगा। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।